तो guys अगर आप भी ऐसा problem fix कर रहे हैं दोस्तों जैसा कि आप कोई ऐसा missing file खोज दिए दोस्तों MSS322.dill अगर file आपका missing है दोस्तों आपके laptop से तो आप कैसे fix करते हैं कैसे आप अपने laptop में वापस लाते हैं देखे दूस्तों आपके laptop में बहुत सारा file होता है विंडो आपका C में जो कि आपको पता ही नहीं होता है उसका यूज भी नहीं पता है दोस्तों लेकिन अगर problem missing आ रहा है इस तरीके से ms32.dill तो कैसे इसको fix करते हैं तो बिनादेर के वह दोस्तों इस वीडियो को लास्त दिखे बने दिए मेरे यूट्यूब चैनल पर क्योंकि मैं इस तरह कर वीडियो लाता हूँ दोस्तों आपको क्या करना है फॉस्ट आपको करना क्या है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकिन दाबना है क्योंकि मैं इस तरह कर दोस्तों वीडियो लाता रहता हूँ दोस्तों आगे बात करते हैं दोस्तों आपको पहले Chrome browser on करना पड़ेगा और Chrome browser on करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है तो यहाँ पे simple सा दोस्तों आपको सब्सक्राइब कर देना है उसके बाद ऑविसली दोस्तों 100 परशेंट ऐसा ही होता है कि यहाँ पर एक ऐसा ओप्सन देख रहे हैंगों दोस्तों आप यहाँ पर लिंक फाइल उपर वाला देखिएगा नीचे वाला कोसिस नहीं करना होता है देखने के लिए तो यहाँ पर द दोस्तों देखना है www.dilll-file.com और यह MS32 आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे सिंपल सा इसके बाद कुछ नहीं करना है नीचे आपको डाउन होना है यहाँ पर दोस्तों जैसा के अप्सकिन पर देख रहे हैं आपको यहाँ पर जितना नीचे जाएंगे दोस्तों उतना आपको उल्ड वर्जन मिलेगा आपको दोस्तों हमेशा लेटेट्स वर्जन ही डाउनलोड करना है तो गाइस कुस नहीं करना होगा आपको यहाँ पर बस यह डाउनलोड को क्लिक करेंगे और डाउनलोड होना चालू हो जाएगा डाउनल पर दोस्तों दोस्तों करना है सिप एक को पहले आपको यहां पर पहले इसको एक्स्ट्रेट करना ही पड़ेगा तो क्या करते हैं आपको बताते हैं करना क्या है आपको यहां पर एक्स्ट्रेट कर लेना है और यहां एक काम करता हूं दोस्तों उसको डाउनलोड में नहीं करके यहां पर कहीं भी आप इसको एक्स्ट्रेट करेंगे आपके पास यह बन जाएगा cookie में उसके बाडड दोस्तों आपको का करना में जाने के बाद बोस्तों आपको सिस्टम सिस्टम 32 खुजना है दोस्तों तो सिंपल सा दोस्तों सिस्टम 32 यहाँ पर स्किन पर देख रहे हैं सिस्टम 32 में जाना है गाइस सिंपल है दोस्तों आपको system 32 में ही copy करना है और यहां पर आपको control भी कर देना है जैसे आप paste करेंगे दोस्तों आपके पास यहां पर continue का option आएगा बस continue कर देना है इस तरीके से यह copy हो जाएगा ms32.dil मेरे laptop में already होगा तो हो सकता है यह problem मतलब copy ना हो actually हो गया copy क्योंकि मेरे laptop में भी नहीं था दोस्तों इस तरीके से यह problem fix होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके बैल अका आपको यह local.dee c में जाना है उसके बाद window में जाना है old window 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 2 हो सकता है आपको window में जाना है window के बाद दोस्तों system 32 में जाके बहुत सारा file होगा दोस्तों approach आपके पास फाइल होगा बस यहां पर इस फाईल के बीच में copy यहां पर पंट्रूल भी कर देना है बस इस तरीक कै से फिर्स करने के बाद दोस्तों ये फ्रावलम फिक्स हो जाएगा